जय माँ ललितांबिका, जय गुरुदेव। हम लोग ललिता त्रिशति के जो नाम है उनके भावार्थ को श्रवण स्मरण कर रहे हैं कई वीडियोस से। आज हम लोग श्लोक नंबर चौंतीस से लेकर के श्लोक नंबर अड़तीस के भावार्थ को सुनेंगे। मैं अपने गुरुजनों से प्रार्थना करती हूँ कि इनके भाव को मैं सरल शब्दों में आप लोग के सामने प्रस्तुत कर पाऊँ। आज हम लोग चौंतीस श्लोक से शुरू करेंगे, चौंतीस से अड़तीस। हयंगवीन हृदया हरिकोपारुणांशुका लकाराख्या लता पूज्या लयस्थित उद्भवेश्वरी। आप देखेंगे कि शुरू तो हयंगवीन से हुआ, हयंगवीन हृदया, जो कि ह अक्षर पंचदशाक्षरी के जो पंद्रह अक्षर हैं उन्हीं अक्षरों से ये नाम शुरू होते हैं एक एक। तो ये हयंगवीन हृदया ये तो मैंने पहले ही समझा दिए हैं, जिनका हृदय एकदम मक्खन की जैसा है <laughs> ऐसी मेरी माँ। और हरिगोपा ऋणांशुकाय नमः, जिनके जिनका रंग हरिगोप की तरह है, जो कि लाल रंग का है, तो ऐसी जो देवी है, ये अर्थ हमने पहले ही ह वाले अक्षर के सुन, सुन चुके हैं। आज लकाराख्या से शुरू करेंगे। तो माँ लकाराख्या कहने का अर्थ है कि ल, लकार, ल शब्द से जो भी शब्द आएंगे वो सारे के सारे माँ को ही दर्शाते हैं, ऐसा भाव रखना है। दूसरा अर्थ होता है ल बीज जो है वो पृथ्वी का बीज है, तो ये पृथ्वी माँ योनि रूपा है, कामाख्या रूपा है, कामाख्या ही ललिता है, याद रखना इस चीज़ को, क्योंकि कामदेव जो वापस से जीवित हुए थे भगवान शिव के देखने से वो भस्म हो गए थे, लेकिन जीवित जो हुए थे वो कामरूप कामाख्या में हुए थे। तो कामरूप कामाख्या में माँ कामेश्वरी के रूप में रहती हैं और शिव कामेश्वर रूप में रहते हैं। तो कामेश्वर कामेश्वरी का ये जोड़ा काम रूप में रहता है, जिसको हम कामाख्या के नाम से जानते हैं। वहाँ कामाख्या की योनि पूजा होती है। मैंने कामाख्या तंत्र के कई वीडियोज़ रिलीज़ किए और योनि का अर्थ समझाया। योनि का अर्थ होता है ये पृथ्वी, योनि का अर्थ होता है ये ब्रह्मांड। माँ हिरण्यगर्भा है, माँ के ही गर्भ से ब्रह्मा की उत्पत्ति हुई है, माँ के गर्भ से ही चौदह लोकों की उत्पत्ति हुई है, अनेकों ब्रह्मांडों की उत्पत्ति हुई है। माँ योनि रूपा है। लेकिन यहाँ जब हम पृथ्वी पर आते हैं तो माँ पृथ्वी रूपा है। इस पृथ्वी में से ही तो नाना प्रकार के जीव निकलते हैं। तो ये जो पृथ्वी रूपा माँ है, इसको हम ल शब्द से, ल बीजाक्षर से हम इसको संबोधित करते हैं। जब हम माँ की पूजा करते हैं ना, तो पंचोपचार पूजा होती है। कभी तांत्रिक पद्धति में पंच तत्वों से माँ की पूजा होनी चाहिए। तो पंच तत्वों में ये पहला जो तत्व होता है वो पृथ्वी तत्व, लम पृथ्व्यात्मकम गंधम समर्पयामि कहते हैं ना। तो वो जो पृथ्वी पृथ्वी तत्व पृथ्वी तत्व की जो तन्मात्रा गंध, ये सब कुछ जो है वो माँ ही है। तो देखो एक ल से कितने अक्षर निकल, कितने अर्थ निकल आए। और माँ भूदेवी है, यानी कि पृथ्वी, ठीक है ना। तो ल से पृथ्वी, पृथ्वी से भूदेवी, भूदेवी तो विष्णु पत्नी। तो इस प्रकार से एक ल अक्षर से न जाने कितने अर्थ अभी हमने निकाल दिए। तो ये सारे ल अक्षर से जब कभी आप ध्यान करो माँ के ऊपर तो एक ल से बहुत भाव निकल करके आएंगे। तो ऐसी जो माँ है, पृथ्वी का बीज ल, तो पृथ्वी रूपा माँ, जहाँ भी नज़र घुमाऊँ बस माँ ही माँ, ठीक। अच्छा, इसका दूसरा, अब जो दूसरा नाम आने वाला है वो भी बड़ा सुंदर नाम है। देखो <clears throat> लता पूज्या, जिनकी पूजा लताओं से होती है, एक तो ये अर्थ हुआ। तो ये सारी पृथ्वी माँ है और ये पृथ्वी के ऊपर जितनी लताएं हैं वो माँ की, माँ का पूजन कर रही हैं, तो लता पूज्या, लता पूज्या। देवी का एक नाम आता है शाकंभरी। शाकंभरी का अर्थ है नहीं शाक, शाक यानी साग, जो हम साग लेते हैं ना, तो इस शाक की जो देवी शाकंभरी, तो लता पूज्या में माँ ही वो लता बनी हुई है, माँ ही वो शाकंभरी बनी हुई है। ऐसी माँ जिनको ये पूरी पृथ्वी और प्रकृति पूजा कर रही है। दूसरा माँ का एक नाम होता है वन दुर्गा, सुना है आप लोगों ने? तो जो वनों में रहती है, ऐसी जो माँ है वो है वन दुर्गा। तो लता पूज्याय नमः, ये पूरी पृथ्वी, ये पूरी प्रकृति लता के रूप में जिनकी पूजन कर रही है, ऐसी जो देवी है शाकंभरी रूप में, वन दुर्गा रूप में, इनको हम प्रणाम करते हैं। लय स्थित, लय स्थिति उद्भवेश्वरी, जो माँ, जो ये पृथ्वी का लय, पृथ्वी की, पृथ्वी नहीं, इस पूरे ब्रह्मांड के लय स्थित उद्भव जो ये चलते रहती हैं जो क्रियाएं, ये माँ की शक्ति से ही चलती हैं। तो ऐसी जो माँ है जो ऐसे अनेकों ब्रह्मांडों बनाती है, ऐसे ऐसी जो माँ है जिनकी स्थिति, जिनका पालन करती हैं, और फिर जब विलीन हो जाता है तो सब इन्हीं के अंदर विलीन हो जाता है, फिर से खेल शुरू हो जाता है। तो ऐसी माँ को हम नमस्कार करते हैं। तो लकार आख्या लता पूज्या लय स्थित उद्भवेश्वरी, ये तो हुआ चौंतीसवें का अर्थ। अब हम लोग पैंतीसवें पे चलते हैं। सुंदर सुंदर नाम है पैंतीसवां। लास्य दर्शन संतुष्टा लाभा लाभ विवर्जिता लंघेत राज्ञा लावण्य लावण्यशालिनी लघु सिद्धिदा। लास्य दर्शन, माँ को नृत्य वगैरह जो होता है, कला, लास्य यानी नृत्य, माँ को ये नृत्य वगैरह अच्छा लगता है। तो कई बार जब हम माँ की पूजा करते हैं ना, तो अंत में कई बार नृत्य भी दिखाते हैं माँ को। तो लास्य दर्शन प्रिया, उनको लास्य दर्शन बहुत अच्छा लगता है। लास्य दर्शन संतुष्टा, लाभा लाभ विवर्जिता, उनको लाभ और हानि से कुछ लेना देना नहीं है, इससे वो बहुत ही परे हैं। और लंघेत लंघेत राज्ञा लावण्य शालिनी लघु सिद्धिदा, लंघेत राज्ञा कि ये रानी है, इन्होंने जो कर दिया है, रूल बना दिया है, रूल बुक इनकी, इनके रूल बुक को कोई क्रॉस नहीं कर सकता, कोई इनकी आज्ञा का उल्लंघन कर नहीं सकता। तो ऐसी जो देवी जिनकी आज्ञा का उल्लंघन कोई नहीं कर सकता, सूर्य हो, चंद्रमा हो, वायु हो, इंद्र हो, जितने भी देवी देवता हैं, ये इन्हीं की आज्ञा पर चलते हैं, इन्हीं का उल्लंघन कोई नहीं कर सकता। तो ऐसी जो देवी हैं उनको नमस्कार है। लावण्यशालिनी, ये तो शब्द बहुत ही सरल है, जो लावण्य से भरपूर है, ऐसी जो देवी हैं इनको नमस्कार है। ललिता सहस्रनाम में आता है महालावण्य शेवधि, कि माँ तो समुद्र है, किसकी? लावण्य की, महालावण्य शेवधि। तो ऐसी जो सुंदर, बहुत सुंदर लगती हैं, जो सुंदरता का अपार सागर है जिनके अंदर, ऐसी जो माँ है इनको नमस्कार है। लघु सिद्धिदा, जो सिद्धियाँ देती हैं, छोटी, पहले तो छोटी छोटी सिद्धियाँ, चाहे बड़ी बड़ी सिद्धियाँ, आप जो सिद्धियाँ सोचो, जब हम sriyantra की पूजा करते हैं तो उसमें सारी सिद्धियाँ आती है। तो पहली सिद्धि जो होती है अणिमा सिद्धि, अणिमा सिद्धि, लघिमा सिद्धि, महिमा सिद्धि, प्राप्ति सिद्धि, भुक्ति सिद्धि इत्यादि सिद्धियों का नाम है। तो छोटी छोटी इच्छाएं या बड़ी बड़ी इच्छाएं, अच्छा माँ के लिए क्या है सारी सिद्धियाँ? माँ के लिए तो सब छोटा है, हमें लगता है कि ये बहुत बड़ी है, लेकिन माँ के लिए तो सब छोटा ही है। तो यहाँ पर हर उस सिद्धि जो एक साधक चाहता है उसको माँ ऐसे दे देती हैं, और वो सिद्धियाँ एकदम छोटी सिद्धियाँ माँ के लिए। तो ऐसी जो माँ है जो सिद्धियाँ अपार देती हैं अपने भक्तों को, लघु सिद्धि दाय नमः। मतलब हमें लगता है कि हम हमें जो मांगना है वो बहुत पहाड़ के सब बड़ा है, लेकिन माँ के लिए वो छोटा सा है। हमको क्या सिद्धि चाहिए? अच्छा सिद्धि क्या होती है? कई बार सिद्धि समझना चाहिए। तो अष्ट सिद्धि तो मैंने आपको बता दी, अणिमा, लघिमा, प्राप्ति, गरिमा इत्यादि हमने सुना है। लेकिन हम जब कोई मंत्र करते हैं, जैसे हमारी इच्छा हो नौकरी प्राप्ति, नौकरी चाहिए हमें, तो हमने कोई मंत्र लिया, गुरु ने दिया, गुरु में हमें इष्ट सिद्धा, इष्ट इष्ट निष्ठा, गुरु निष्ठा, मंत्र निष्ठा तीनों हमने किया और हमने वो साधना अनुष्ठान किया और हमें नौकरी चाहिए थी, नौकरी मिल गई। तो वो क्या है, आपका वो जाप सिद्ध हुआ कि आपको नौकरी मिल गई। समझो किसी को विवाह करना है और अच्छा लड़का नहीं मिल रहा है और उसने जाप किया, जो भी गुरु ने उसको मंत्र बताया, सोलह सोमवार रख दिया। हमारे यहाँ होता है ना प्रथा, सोलह सोमवार रखो तो अच्छा लड़का मिलेगा। तो सोलह सोमवार रख करके शिव जी की प्रार्थना की खूब, और फिर बाद में अच्छा लड़का मिल गया, विवाह हो गया। तो आपको उस समय आपकी इच्छा जो थी वो प्राप्ति हो गई, तो सिद्धि हो गई। आपके लिए वो इच्छा बड़ी थी, हाय कोई लड़का मिलेगा कि नहीं विवाह के लिए, हाय वो नौकरी मिलेगी कि नहीं, हाय मेरे कर्जे निकल जाएंगे कि नहीं, हाय मैं जो भी कोर्ट के केस लड़ रहा हूँ या लड़ रही हूँ उसमें मुझे जीत मिलेगी कि नहीं। आपके लिए बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें हैं। लेकिन जब आप माँ के सामने जाते हो और अपने दिल की बात रखते हो, और जैसे ललिता सहस्त्रनाम का जो अनुष्ठान होता है छः महीने कम से कम दिल से, दिल से बिल्कुल सात्विक तरीके से, प्याज नॉनवेज छोड़ देना, शराब वराब नहीं, सिगरेट नहीं, अंडा नहीं, इत्यादि नहीं, ये सब छोड़ छाड़ के जो सात्विक तरीके से इनका अनुष्ठान करो और करने के बाद अपनी इच्छाएं रखो, और जब वो इच्छा पूरी हो गई तो हो गई ना आपकी सिद्धि, तो लघु सिद्धि। तो कहने का अर्थ है कि जो माँ से हम मांगते हैं हमारे लिए वो बहुत बड़ी चीज़ है, लेकिन माँ के लिए वो बहुत छोटी चीज़ है। ऐसी जो माँ है लघु सिद्धिदाये नमः, तो इनको हम नमस्कार करते हैं। दूसरा, ये तो हुई संसारिक इच्छाएं, लेकिन साधक जो होता है, जो केवल माँ के दर्शन करना चाहता है, उसको संसारिक इच्छा नहीं होती, उसको भोग की इच्छा नहीं होती, उसको तो मोक्ष की भी इच्छा नहीं होती, क्योंकि माँ से इतना प्रेम है कि मोक्ष लेकर के क्या करना। वो मोक्ष केवल तब बोलेगा कि अच्छा मोक्ष मिलने से माँ के दर्शन होंगे, हाँ तो मुझे मोक्ष दे दो। लेकिन उसको मोक्ष इच्छा नहीं होती है, उसकी इच्छा होती है बस मुझे केवल माँ के दर्शन हो जाए। तो होते क्यों नहीं है, अभी क्यों नहीं दर्शन हो रहे? अरे वो जो सबसे करीब है, वो जो सबसे हृदय के अंदर है, यहाँ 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 बैठी है, यहाँ वो जो हर पल बात करती है, लेकिन उसकी आवाज़ छुप जाती है क्योंकि हमारे मन में इतना कोलाहल है। वो जो हमेशा दिशा दिशा दिखा रही है हमको, फिर भी हम दिशाहीन हेडलेस चिकन जैसे घूमते हैं। तो क्यों नहीं हम उनको पकड़ पा रहे हैं? उनको पकड़ना क्या है, वो तो हृदय में ही है। हम उनको नहीं पकड़ पा रहे क्योंकि हमको किसी और चीज़ ने पकड़ के रखा है। किसने पकड़ के रखा है? तंत्र में आता है, अष्टपास कहते हैं उसको। काम, कामनाएं, क्रोध, मद, मत्सर, हमें अभिमान, हमारे कुल का अभिमान, हमारे जाति का अभिमान, अहंकार, मात्सर्य, जलन इत्यादि, ये सब जो ये, ये जो, जो छोटी छोटी चीज़ें हैं, इसने हमको पकड़ के रखा है, जकड़ के रखा है। और इस पकड़ने ही हमें, हम ऐसे पकड़े हुए उनके इन, इन चीज़ों के काम क्रोध इत्यादि से कि हम माँ को पकड़ना चाहते हैं, हम पकड़ नहीं पाते। वो जो हृदय में बैठी है वो छुप गई है। कहाँ? हमारे हमारे स्वयं के अहंकार के आवरण में छुप गई, वो दिखाई नहीं दे रही हमें, है वो अंदर। हमारे कामनाओं के पहाड़ों के बीच में वो कामेश्वरी छुप गई, दिखाई नहीं दे रही। हमारे द्वेष वाले संस्कारों में वो कामेश्वरी जो मक्खन के जैसे, भी हमने कहा ना हयंगवीन, जो मक्खन के जैसे कोमल है, हमारे द्वेष के संस्कारों में वो छुप गई, वो नहीं दिखाई दे रही, वो आना नहीं चाहती। कैसे आएगी तुम्हारे क्रोध, तुम इतना क्रोध पालोगे, वो बेचारी मक्खन जैसी प्यारी प्यारी कैसे आएगी तुम्हारे सामने? तो जिस माँ को तुम पाना चाहते हो, साधक के लिए कह रही हूँ, ये मैं ऊंचे कैटेगरी के साधक के लिए कह रही हूँ, ये नौकरी पाना, ये बाकी सब तो बहुत बहुत तुच्छ चीज़ है, लघु सिद्धिदाय हो, लेकिन जिस माँ को तुम पाना चाहते हो ना, तुम्हारे लिए वो बहुत बड़ी चीज़ है, लेकिन वो भी बहुत सरलता से प्राप्त हो सकती है, केवल इन चीज़ों के ऊपर तुमको काम करना है। भरे हो मात्सर्य, जलन, दूसरे से कंपटीशन कैसे प्राप्त होगी? वो अंदर छुपी है। वो कहती है ठीक है भैया, जा तू कम्पीट कर ले सबसे, मैं बैठी हूँ तेरे इंतजार में। तो ये जो हमारे जो अष्टपाश हैं जो हमको बांधे रखते हैं, या षड रिपु हम कहते हैं, ये जो मैंने अभी कहा, जब हम माँ के चरणों में जाते हैं और दिल से प्रार्थना करते हैं, माँ बस अब, अब तुम्हारे तुम्हारे अतिरिक्त और कुछ नहीं चाहिए, तुम्हारे चरणों के अतिरिक्त कुछ नहीं, बस मैं तेरे गोद में खेलूँ, बस मैं तुझे बस बस मैं तुझे लाड लड़ाऊँ और तू मुझे लाड लड़ा। जब ऐसी भावनाएं होने लगती हैं तो आज जो हमें लग रहा है कि हाय ये मेरी कामनाएं, हाय मेरा अहंकार, हाय मेरे राग द्वेष, कभी जाएंगे क्या? लेकिन माँ की जब कृपा होती है तो ये सब कुछ धीरे धीरे समाप्त होने लगता है। तो लघु सिद्धिदा का एक अर्थ ये भी है कि जो इस प्रकार से कृपा करती है कि ये अष्टपाश जो हमें लगता है कि कितना कठिन है, और सबसे कठिन है अहंकार, जो सबसे कठिन है, उस तक को जो निकाल देती है, उसको कहते हैं लघु सिद्धिदा। तो ये लघु सिद्धिदा ऐसी माँ को हमेशा हमेशा नमस्कार है। अब छत्तीसवां श्लोक। लाक्षारस सवर्णाभा लक्ष्मणाग्रज पूजिता लभ्येतरा लब्ध भक्ति सुलभा लांगलायुधा। लाक्षा रस सवर्णाभा, लाक्ष, लाक्ष होता है अलत्तक, हम लोग श्रृंगार करते हैं ना, राधा रानी का श्रृंगार देखो आप पैरों में अलत्तक लगाते हैं, तो लाख जो होती है, लाक्ष जो होती है, ये एक वृक्ष होता है, उसकी पत्तियां होती है, उसमें से लाल रंग निकलते हैं। तो उसी से पहले के ज़माने में हम लोग नेल पॉलिश नहीं लगाते थे पहले के ज़माने में, पहले के ज़माने में अलक्तक से हाथों को लाल किया जाता था। तो वो अलक्तक, वो लाल रंग, वो आलता, तो माँ का जो रंग है वो बिल्कुल उस अलत्तक के जैसे लाल लाल माँ दिखाई देती हैं, इतनी सुंदर दिखाई देती हैं। दूसरा नाम है लक्ष्मणाग्र पूजिता। लक्ष्मणाग्र कौन? भगवान श्री राम। तो ये जो srividya है, ये जो हमारी माँ है, इनकी पूजा रामचंद्र जी करते थे, तो लक्ष्मणाग्र पूजिता। और लभ्येतराय नमः, माँ का नाम है लभ्येतरा। मतलब ये सारी तो चीज़ें आपको मिली जाएंगी, सिद्धियाँ जो हैं, लेकिन इसके अतिरिक्त भी यदि तुम्हारे दिमाग में कोई और चीज़ है, धर्म अर्थ काम मोक्ष, ये तो ऐसे ही प्राप्त, यदि इसके अतिरिक्त भी कुछ और है, शब्द ही नहीं है, हमें पता नहीं। धर्म अर्थ काम मोक्ष के अतिरिक्त एक ही चीज़ है बस, माँ, वो प्राप्त हो जाती है। गीता में कहते हैं ना, भगवान कृष्ण कहते हैं, बहुनाम जन्म जन्मान जन्मान्ते ज्ञानवान माम प्रपद्यन्ते। माँ है ना, बस वो उनको प्राप्त कर लेना, यही है लभ्यतरा का अर्थ है कि माँ अपने आप को स्वयं प्राप्त करा देती है। कई जन्म लग सकते हैं हमारी पवित्रीकरण में, लेकिन माँ कभी साथ नहीं छोड़ती। माँ, माँ प्राप्त, माँ प्राप्त है। <laughs> केवल तुम्हें बस तुम्हारे आंखों के आगे से बस वो अज्ञान का आवरण हटना है बस, और माँ प्राप्त है। ठीक है, तो लक्ष्मण लभ्येतरा लब्ध भक्ति, लब्ध भक्ति माँ को भक्ति से प्राप्त किया जा सकता है। भक्ति से बड़ी सुलभ है माँ प्राप्त करने में। हाँ, जब हम lalita sahasranama कहते हैं तो उसमें नाम आता है माँ का भक्ति प्रिया, भक्तिवश्या, भक्तिगम्या। तो ऐसी जो माँ है जो भक्ति के वश में आ सकती हैं, भक्ति प्रिया हैं। भक्ति के वश में आना यानी भक्ति क्या होती है? माँ की तांत्रिक पूजा है, लेकिन भक्ति क्या? भक्ति तो नवधा होती है। कैसे होती है नवधा भक्ति? कहाँ से शुरू होती है? श्रवण से शुरू होती है। माँ के बारे में सुनना। अभी आप लोग ये वीडियो सुन रहे हैं, माँ के बारे में श्रवण कर रहे हैं, और जितना सुन रहे हैं सच में दिल में हाथ लगा के कहना कि, कि प्यार हो रहा है कि नहीं माँ से। जब कहती हूँ माँ लाल रंग की है तो आती कि नहीं माँ? और जब कहते हैं कि माँ बस तेरे गोद में सर रख करके आनंद से रोना है, <laughs> आनंद के आंसू बहाने तो आती ना। तो कैसे हो रहा है ये भक्ति? ये सुनते सुनते। तो श्रवण, कीर्तन, मनन। कीर्तन क्या है? ये lalita sahasranama को पढ़ना, ललिता त्रिशति को पढ़ना, ये कीर्तन है। और इसको भाव में जाकर के इसके भाव में डूबे रहना वो मनन है, वो स्मरण है। तो श्रवण, कीर्तन, मनन, श्रवण, कीर्तन, स्मरण, ये भक्ति के तीन इंपॉर्टेंट स्टेप हैं। तो अगर कोई ये कर रहा है तो भक्ति वश्या, भक्ति प्रिया, भक्ति गम्या, ये सब lalita sahasranama में नाम आते हैं। और यहाँ पर जो उसका नाम आया, उसका जो भाव आया वो है लब्ध भक्ति सुलभाय नमः, कि जो भक्ति से उपलब्ध हो जाती है, ऐसी जो माँ है इनको हम नमस्कार करते हैं। और लांगला दूसरा नाम आता है इसके अंदर, लांगलायुधाय नमः। लांगला जो होता है वो हल होता है, हल। तो इन्होंने हल को अपना आयुध बना करके रखा है, पृथ्वी देवी है। हल से ही पृथ्वी में हम खोदते हैं, फिर उसमें से जो लताएं, जो जो वृक्ष हैं इत्यादि वो प्रकट होते हैं। तो इनका ये भूदेवी हैं, तो इनका आयुध जो है वो है हल। ठीक है, तो लांगला युधाय नमः, ऐसी देवी को हम नमस्कार करते हैं। तो यहाँ पर जो जो आज माँ ललिता का जो स्वरूप आ रहा है वो भूदेवी का स्वरूप आ रहा है। और भूदेवी और भूदेवी के वृक्ष और जो हल जो खेती में यूज़ होता है उस स्वरूप में हम इनको पूज रहे हैं। अब श्लोक नंबर 37। लग्न चामर हस्त श्री शारदा परिवीजिता लज्जा पद समाराध्या राध्या लंपटा लकुलेश्वरी। लग्न चामर हस्त की श्री शारदा परिवीजिता, कि शारदा यानी सरस्वती जी और उनके साथ लक्ष्मी जी भी रहती हैं। ये अपने हाथ में एक चामर लेकर के चवर डुलाती हैं, माँ को चवर डुलाती हैं प्यार से, परिवीजिता विजन करती हैं। तो जो बड़े प्यार से माँ में संलग्न होकर के माँ के माँ को अपने लक्ष्मी जी और सरस्वती भी माँ को अपने नज़रों से देखती हैं तो बस एक टक देखती रहती हैं और चावल डुलाती रहती हैं। तो इसका अर्थ ये है लग्न चामर हस्ता श्री शारदा परिवीजिता लज्जा पद समाराध्या। लज्जा पद, लज्जा बीज होता है, कौन सा बीज है वो? रीम बीज, जो माँ का बीज है, तो उसको लज्जा बीज कहते हैं, उसको माया बीज कहते हैं। तो उस बीज से जिसकी पूजा होती है, रिंकार बीज से जिसकी पूजा होती है, उसको, उनको हम नमस्कार करते हैं। दूसरा क्या कि लज्जा, स्त्री का आभूषण क्या है? लज्जा। ठीक, तो माँ का आभूषण लज्जा, माँ शर्माती है, तो ऐसी जो लज्जा, तो और दूसरा भक्त जब अपनी पूरी लज्जा उनको समर्पित कर देता है, ठीक है ना, तो वो लज्जा पद समाराध्या, उन देवी को नमस्कार है जिनकी जिनकी आराधना एक तो लज्जा बीज मंत्र से होती है, दूसरा जब हम अपने जब हम जब हम अपनी सारी लज्जा छोड़ करके उसी को माँ को समर्पित कर देते हैं। मैं ये क्यों कह रही हूँ लज्जा छोड़ देना, इसलिए कह रही हूँ जब साधक इस रास्ते चलता है ना, भक्ति के रास्ते, तो कई बार हम आ, बहुत सारे सोसाइटी की जो हमको जो चीज़ें दी गई हैं वो लेकर के चलते हैं वो बंधनों को। जब हम आगे बढ़ते जाते हैं साधना के क्षेत्र में ना, और जब माँ से बहुत प्यार होने लगता है, बहुत प्यार होने लगता है, बहुत ज़्यादा प्यार होने लगता है, जब प्यार पारावार चढ़ जाता है, मतलब सर के ऊपर चढ़ जाता है, उस समय पे कई बार ना भक्ति और आदमी के अंदर वो भक्ति जो कहते हैं ना पूरी तरह से आने लगी है, तो उस समय क्या होता है, भक्ति के ना कई लक्षण होते हैं। आदमी को आंसू निकलने लगते हैं, भक्त को ना आंसू निकलते हैं, और इतने आंसू इतने आंसू निकलेंगे पता ही नहीं क्यों निकल रहे हैं आंसू। होता क्या हमारे समाज में सिखाया गया रोना नहीं चाहिए, लेकिन उस भक्त को समझ में नहीं आ रहा है कि रोना आ क्यों रहा है। तो उस समय पे छोड़ना पड़ता है कि लोग मुझे देखेंगे कि मैं रो रही हूँ या रो रहा हूँ, तो क्या फर्क पड़ता है, देखने दो, हम माँ के प्रेम में रो रहे हैं, लज्जा छोड़ो। तो कहते हैं लज्जा समाराध्य, मैं लज्जा से, मैं अपनी ये लज्जा छोड़ करके इन आंसुओं से मैं आपके चरणों का अभिषेक कर रही हूँ, हम कर रहे हैं इस भाव से। कभी जब भक्ति जब परावार चढ़ती है तो माँ का जो स्वरूप आता है आंखों के सामने, तो जोर जोर से हंसने का मन करता है। क्यों? कोई नहीं समझा सकता। हम पागलों की तरह हंसते हैं, होता ही है। उस समय पे हम सोचे अरे हम पागलों जैसे हंस रहे हो, लोग क्या सोचेंगे हमारे लिए। <laughs> छोड़ो उस लज्जा को, अरे माँ का स्वरूप आंख के सामने प्रकट हुआ और हंसे नहीं, हमने अपनी हंसी समर्पित कर समर्पित कर दी इस लज्जा को त्याग करके। कभी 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 नृत्य करने को मन करता है माँ के भाव में। मीरा बाई करी ना, पग घुंघरू बांध मीरा नाची, कहते हैं ना, सारी दुनिया की लाज भूल जाते हैं उस समय पर। कभी कभी माँ का कीर्तन होता है तो ऐसा लगता है बस नाचो, बस पागल की तरह नाचो, दुनिया क्या समझे समझे। लज्जा को त्याग दो, लज्जा बीज समाराध्य। ये लज्जा पद समाराध्या, उस लज्जा बीज से जिसकी हम आराधना करते हैं और अपने स्वयं की लज्जा को त्याग करके अपने आप को तन मन धन सबसे जो भी हमारी भावना है सबसे जब हम समर्पित करते हैं, ऐसी जो माँ है इसको नमस्कार है। लज्जा पद समाराध्य। लंपटा, बड़ा सुंदर नाम है। लंपट किसको कहते हैं? किसी को किसी में बड़ा इंटरेस्ट हो ना, उसको कहते हैं लंपटा।
चिपके रहते हैं। तो माँ और शिव एडिक एक्चुअली एडिक्ट इंग्लिश में वर्ड आएगा एडिक्ट एडिक्ट एडिक्शन <laughs> लेकिन माँ को बड़ा शिव जी से प्यार है और शिव जी को भी उतना ही बड़ा प्रेम है बाबा को। और इन दोनों को, इन दोनों को अपने भक्तों से प्रेम है, इन दोनों को हमसे प्रेम है। तो भक्त भी लंपट है, माँ भी लंपट है, बाबा भी लंपट है, हम लंपटों के लंपटों के अंश हैं हम। तो ऐसी जो माँ जो शिव से कभी अलग नहीं रह सकती, ये शिव और शिवा एक ही हैं जो एक दूसरे को छोड़ नहीं सकते, और शिव और शिवा जो अपने बच्चों को छोड़ नहीं सकते, ऐसी जो माँ है, आह लंपटा। <laughs> और है आ, लकुलेश्वरी। लकुल कौन है? लकुल हम लोग हैं। उनका जो पूरा कुल, ल यानी पृथ्वी, पृथ्वी का जो कुल उसको कहते हैं लकुल। हम किससे आए? पृथ्वी पुत्र हैं हम भी। गीता में बार बार कहते हैं ना, पार्थ, हे पार्थ, हे पार्थ। पार्थ का अर्थ ही वो है जिसके अंदर पृथ्वी का अंश है। अर्जुन के अंदर पृथ्वी का भी अंश है, वो मनुष्य भी है और दैवी अंश भी है। तो हम लोग अभी तक उस दैवी अंश को अनुभव नहीं किया, हमारे अंदर पृथ्वी का अंश है ज़्यादा। तो लकुल यानी जो पृथ्वी का कुल है। पृथ्वी कौन है? माँ। हमने अभी आज भूदेवी की पूजा हो रही है ना इसमें पूरी। पृथ्वी कौन है? माँ। जिस, और हम किसके कुल हैं? माँ के कुल है, है कि नहीं? हमारी वो कुल देवी। तो लकुल के अर्थ हुए जो पृथ्वी का कुल है हम। पृथ्वी यानी भूदेवी, उसका जो कुल है वो हम। ये पूरा विश्व क्या है? वसुधैव कुटुंबकम। तो इस वसुधा की जो माँ है और ये जो कुटुंब है हमारा, ये है लकुल। और लकुलेश्वरी यानी इनकी जो ईश्वरी है, इनकी जो देवी है, उस माँ को हम नमस्कार करते हैं। और अभी के लिए अड़तीसवां श्लोक लेते हैं। इसमें दो दो अक्षर से हैं, लेकिन हम केवल आज ल पर रोकेंगे और उसके बाद जो माया बीज शुरू होगा, लज्जा बीज से जो नाम शुरू होंगे, उसको अगले वीडियो में हम उसको आगे बढ़ाएंगे। लब्धमाना लब्धरसा लब्ध संपत् समुन्नति ही ह्रींकारिणी ह्रींकाराध्या ह्रीं मध्या ह्रीं शिखामणि ही। माँ है लब्धमान, जिनको हर प्रकार का मान सम्मान दिया जाता है, तो ऐसी जो माँ है वो लब्धमान। और लब्ध रसाय, हर प्रकार का रस जिसके अंदर से प्रकट होता है, जो रस स्वरूपिणी है। जब रस स्वरूपिणी कह, कहती हूँ ना तो नाम एक ही आता है सीधे, राधा रानी। तो माँ भी ये जो ये जो नाम है ना, ये माँ का स्वरूप ही है। तो लब्ध रसाए, जिनको जिनके अंदर सारे रस जिनके अंदर हैं, जिनके अंदर लब्ध हैं, जिनके अंदर उपलब्ध हैं, तो सारे रस जो हैं वो उन्हीं के अंदर से आते हैं। तो ऐसी जो माँ है इनको हम नमस्कार करते हैं। और वैसे भी देखा जाए तो हमारे हम हम लोग नवरस की बात करते हैं, श्रृंगार रस की बात करते हैं, तो जो श्रृंगार रस स्वरूपा स्वरूपा है राधा रानी कहो, वही ललितांबिका है। तो यहाँ पर जब लब्ध रसाय अर्थ जब आता है तो जो सभी रस जिनके अंदर से, जिनके अंदर है और जो स्वयं रस स्वरूपा है उन्हें लब्ध रसा कहा गया। श्रृंगार रस स्वरूपिणी जो है वही माँ ललिता है। जैसे नवरस हम कहते हैं उसमें हास्य रस होता है तो माँ हास्य रस स्वरूपा है। करुणा रस, करुणा रस माँ ही तो है ना, करुणा सागर हम कहते हैं कि माँ के तो नेत्रों से करुणा की लहर निकलती है, तो करुणा रस सागरा। वीर रस, माँ से वीर कौन है? भैया भंडासुर को युद्ध में हरा दिया, तो वीर रस। रुद्र, रुद्र रस माँ ही काली के स्वरूप में है, काली के स्वरूप में प्रकट होती है। रुद्र उनसे रुद्र उनसे ज़्यादा रुद्र कौन होगा? काली से ज़्यादा रुद्राणी ज्वाला मालिनी के रूप में माँ प्रकट होती है, उनसे ज़्यादा रुद्र कौन होगा? तो रुद्र रस भी माँ के अंदर ही है। भयानक, भयानक रस महिषासुर मर्दिनी, उनसे ज़्यादा भयानक स्वरूप किसका होगा? जब इतना सुंदर भी है, हाँ सुंदर, इतनी सुंदर लगती है माँ जब महिषासुर का जब स्तोत्र वगैरह पढ़ते हैं और दुर्गा सप्तशती पढ़ते हैं तो इतनी सुंदर माँ है। और जब वो मारती है महिषासुर को, वध करती है, तो उनसे ज़्यादा भयानक कौन होगा? इतनी सुंदर होकर के श्रृंगार रस संपूर्ण है वो <laughs> कि मही निशुंभ निशुंभ को मारती है माँ, तो इतनी सुंदर है वो, लेकिन उनसे ज़्यादा भयानक कोई नहीं है। तो भयानक वाला जो रस होता है, विभत्स वाला रस जो होता है, माँ छिन्नमस्तिका के रूप में आती है, माँ धूमावती के रूप में आती है, ये विभत्स रूप है उनका। वो रस अद्भुत, सारा अद्भुत कार्य करती है, अद्भुत रस, और उसके ऊपर माँ शांत रस, भुवनेश्वरी के रूप में जब बैठती है, ललिता के रूप में जब बैठती है, शांत रस। तो ऐसी जो माँ लब्ध रसा, हर प्रकार का रस जिनके अंदर ही है, जो रस स्वरूप है, ऐसी माँ को हम नमस्कार करते हैं। लब्ध संपत समुन्नति ही, लब्ध संपत, हर प्रकार की संपत्ति यानी संपत्ति, प्रॉस्पेरिटी, हर प्रकार की संपत्ति जिनके अंदर है। माँ का एक बीज मंत्र होता है श्री, श्रीम। श्रीम जो है वो लक्ष्मी जी का बीज मंत्र है। आपने अभी सुना लक्ष्मी जी चवर डुला रही हैं। <laughs> तो लक्ष्मी जी जिनके साथ हमेशा रहती हैं, तो जो सारी संपत्ति आती लक्ष्मी जी के पास है, है कहाँ से? लक्ष्मी जी को कहाँ से मिलता है? माँ ललितांबिका से। तो सारी संपत्ति जिनके पास है, अष्टलक्ष्मी की पूजा करते हैं, अष्टलक्ष्मी इनके पास है, ऐसी जो माँ है इनको हम प्रणाम करते हैं। संपत्ति भी कैसी? समुन्नति, जो सबसे पीक पर जो संपत्ति। तो इसीलिए जब हम आ, जब हम देवी की पूजा करते हैं ना, तो कहते हैं कि देवी एक हाथ में भोग देती है, एक हाथ में मोक्ष देती है, क्योंकि यह है। तो जब भोग की हम बात करते हैं तो ये जो संसारिक जो आपको धन चाहिए, जो भी आपकी इच्छा है वो पूरी हो जाती है। लेकिन उसके अतिरिक्त जो हमारी किसी कोई लोग बहुत ज्ञानी होते हैं तो ज्ञान भी हमारी संपत्ति है। तो सरस्वती जब चमर डुला रही हैं तो कोई जब आ, जब माँ की पूजा करता है तो उसको ज्ञान की ज्ञान रूपी संपत्ति भी मिलती है। तो संसारी संपत्ति तो मिलती है, ज्ञान रूपी संपत्ति भी मिलती है। और माँ का एक स्वरूप है काली का स्वरूप। तो काली स्वरूप में जब माँ रहती हैं तो माँ ताकत, शक्ति देती है, क्योंकि शक्ति बहुत आवश्यक है संसार में जीने के लिए। आप शक्तिशाली हो तो लोग आपको देखेंगे, पावर नहीं है तो फिर कुछ नहीं है। तो पावरफुल आदमी ही धन भी कमाता है, पावरफुल आदमी के पास सारे वैभव होते हैं, तो पावर बहुत ज़रूरी है। तो माँ उस काली रूप में रहती है जहाँ माँ शक्ति, पावर देती है। तो ऐसी जो माँ है कि लब्ध संपत्ति समुन्नति ही, हर प्रकार की संपत्ति देने वाली ऐसी माँ को हम नमस्कार करते हैं। तो इस प्रकार हमने आज ल जो अक्षर है उससे माँ के जितने स्वरूप हैं उनके अर्थों को आज समझा। अगले वीडियो में ह्रींकारणी यानी उनका जो बीज मंत्र है और उसके सारे अर्थों को समझेंगे। उसमें पूरे ह्रींकार से के 22 श्लोकों तक केवल ह्रींकार स्वरूप उनका दिया गया। ह्रींकारणी मतलब ह्रीम ह्रींकार रूपी, और उसके बाद ह्रींकार आद्या की ह्रींकार तो प्रकट हुआ नाद रूप में, लेकिन उसके पहले भी माँ ही है। और ह्रीं मध्या, और जब ह्रीम से ही ये सृष्टि चल रही है तो उसके मध्य में भी माँ ही है। और ह्रीम शिखामणि की रीमी शिखामणि के रूप में इस, इस ये जो सृष्टि बना इसके शिखामणि के रूप में ह्रीम मंत्र है और उस मंत्र के स्वरूप माँ ही है। तो यहाँ पर हमने जो है यहाँ पर इस श्लोक को हम एंड करते हैं और अगले वीडियो में बाकी के जो ह्रीमकार से जो अर्थ आते हैं उनका श्रवण करेंगे। माँ सबका कल्याण करे, सबके हृदय में माँ का प्रेम बस उमड़ता रहे, ऐसी प्रार्थना करती हूँ और मिलते हैं अगले वीडियो में।